सही डिसीजन ले लिया गया है and Vince McMahon is finally and officially out of this company. Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये smackdown के बारे में, जो कि रॉयल रंबल से पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ई का आखिरी शो था। लेकिन smackdown के ऊपर आने से पहले let me break a breaking news for you. और जब smackdown चल रही थी उस टाइम पर यह बात रिवील हुई है कि Vince McMahon W W E company से, टीकेओ से, ग्रुप से, होल्डिंग से, सब जगह से जा चुके हैं। चलो आपको शुरू से बताता हूँ क्या हुआ। ये smackdown चलने के दौरान ही हो रहा था, भाई ये भी बताता हूँ आपको। सबसे पहले तो रात में ये चीज़ आई कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई का अब तक का सबसे बड़ा जो स्पॉन्सर रहा है स्लिम जिम, जो रॉयल रंबल में भी स्पॉन्सर करने वाला था डब्ल्यू डब्ल्यू ई को, उसने स्पॉन्सरशिप करने से, उसने डब्ल्यू डब्ल्यू ई को स्पॉन्सर करने से मना कर दिया। ऑब्वियस रीजन, डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अराउंड जो नेगेटिविटी चल रही थी, कोई भी कंपनी ऐसी चीज़ के साथ बिल्कुल भी अपने आप को एसोसिएट या फिर लिंक नहीं होना चाहेगी, जैसा माहौल इस समय डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के अंदर चल रहा है। तुमने भैया, उन्होंने बोला भैया हम ना करने वाले हैं सब, अभी कल तो जो रॉयल रंबल है उसमें हम स्पॉन्सर नहीं करने वाले, जो भी डील है सब चीज़ फिलहाल के लिए रुक जाएंगी। एंड गाइस जब smackdown चल रही थी तो उसी टाइम पर यह बात पता चली कि Vince McMahon ने खुद ही रिजाइन डाल दिया है चीज़ों से और अब वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी का टीकेओ का पार्ट नहीं है। उनकी स्टेटमेंट वो पहले वाली जो थी कि वो अपने आप को डिफेंड करेंगे, उसके साथ साथ वो ये भी बोलते हैं कि out of respect of W W universe, मतलब कि सारी चीज़ें चल रही हैं, वो बोलते हैं कि मैं अपना जो I have I have decided to resign from my executive chairmanship and the TKO board of directors effectively immediately. यानी कि क्लियर उन्होंने बोल दिया कि वो जो है डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी का या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का टीकेओ का ये जो पार्ट नहीं है। इसके बाद निक खान ने भी जो सारे डब्ल्यू डब्ल्यू ई का स्टाफ है उनको उनको जो है आ, मेल करके लिखा कि जो Vince McMahon है अब वो फिलहाल जो है अपना रेजिग्नेशन डाल चुके हैं और वो जो भी उनका एग्जीक्यूटिव चेयरमैन और जो टीकेओ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का रोल था अब वहां पर वो सर्व नहीं करने वाले। अब मुझे पता है, आप में से बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि यार ये तो सिर्फ अभी कहने की बात है, Vince McMahon दोबारा से वापस आ जाएंगे जैसे वो पहले आए थे। लेकिन गाइस इस बार सिचुएशन अलग है और सिचुएशन ये अलग है कि जिस टाइम पर Vince McMahon वापस आए थे उस समय जो सारा एंडेवर, टीकेओ, यूएफसी, डब्ल्यू डब्ल्यू ये सब नहीं हुआ था, तो उनके पास मेजॉरिटी में स्टॉक्स थे डब्ल्यू डब्ल्यू के, इस वजह से उस पावर का यूज करके वो आए थे। लेकिन अब ये जो सारा मर्जर पूरा एंडेवर टीकेओ होल्डिंग बन चुका है तो अब वो सिचुएशन बिल्कुल भी नहीं है। स्टिल बहुत ज़्यादा स्टॉक है, यानी कि पैसा है डब्ल्यू डब्ल्यू का टीकेओ ग्रुप के अंदर, लेकिन उस चीज़ का वो यूज़ करके इस बार वापस नहीं आ सकते। और देख रहे हो भाई, एक ही एक ही मेल में कितना हिपोक्रेट कोई इंसान हो सकता है। ऐसे वर्ड्स यूजुअली मैं कभी यूज़ करूंगा नहीं किसी के लिए इतने हार्श, लेकिन भाई जो भी है जैसा भी है, जब ऐसी हरकतें होंगी तो फिर मुझे नहीं पता कि क्या मतलब क्या है वो। उन्होंने ये तो बोला कि वो अपने आप को डिफेंड करेंगे, लेकिन साथ में वो ये भी बोल रहे हैं कि वो फिलहाल जो है, फिलहाल क्या मतलब निकल ही गए हैं वो कंपनी से। तो ऐसा कैसे हो सकता भाई? ऐसा ही Vince McMahon ने सेम तब भी बोला था जब उनके ऊपर पहली बार ये जो है एलिगेशंस लगे थे कि मैं तो करूंगा ये करूंगा, लेकिन उसके बाद इवेंचुअली हमने देखा कि क्या हुआ। तो Vince McMahon का जो पत्ता है वो तो यहाँ साइड से कट चुका है, जो कि बहुत अच्छी बात है इस WWE के प्रोडक्ट के लिए। जैसे क्रिस बेनवा को ट्रीटमेंट मिलती है कि उनके बारे में कोई बोलता नहीं है, वैसे ही शायद आने वाले टाइम में Vince McMahon के बारे में भी हो सकता है, क्योंकि ये चीज़ें स्पॉन्सर्स को सबसे ज़्यादा इफेक्ट करती हैं और सबसे बड़ा WWE का स्पॉन्सर वही चला गया, तो यहीं से इस चीज़ क्लियर पता चलती है। इतना ही नहीं, एंडेवर ये भी करने वाली है कि जो भी चीज़ें विंस से रिलेटेड है या फिर जो भी उनके आसपास का मामला है उनको भी भगा दिया जाएगा। मतलब विंस वाला कोई इफेक्ट चाहते ही नहीं है, वो नई शुरुआत करना चाहते हैं और सारे लोग अच्छा पॉजिटिव महसूस करें, ऐसा एंडेवर का प्लान है। और होगा भी भाई, क्यों नहीं, क्योंकि अब ये मतलब एंडेवर का अगर सीईओ एरी इमैनुअल है ना उनका नाम, हाँ, अगर उनका क्या लेना देना विंस से, वो तो चाहेंगे भाई इस बंदे का नाम ना ही लो, क्योंकि उसकी वजह से अगर उनकी कंपनी या फिर उनके फाइनेंशियल इफेक्ट हो तो ऐसी चीज़ें कोई भी नहीं सहना चाहेगा। And the good news is कि बहुत सारे लोग बिलीव करते हैं कि स्टेफनी मैकमैहन WWE में दोबारा से वापस आ जाएंगे। आपको पता ही होगा ना, जैसे विंस निकले थे तो स्टेफनी बन गई थी कंपनी की सीईओ, उसके बाद विंस वापस आया तो स्टेफनी फिर चली गई थी। तो ये तो क्लियर है भाई कि बाप बेटे के बीच जो रिलेशन है वो सही नहीं है, ये अब बिल्कुल जग जाहिर हो चुकी है बात। और हमको और क्लियर पता चली जब विंस के ऐसे वाले कांड निकल के आए हैं। तो भाई ये जो है नए एरा की शुरुआत हो गई आज smackdown के दौरान है कि Vince McMahon अब कंपनी का पार्ट नहीं है और उम्मीद भी नहीं है कि आने वाले टाइम में वो इस कंपनी के अंदर वापस आएंगे। Vince McMahon वो बंदा जिसने प्रोडक्ट को बनाया, सब कुछ किया, आज जिस वजह से हम WWE को देखते हैं, but at the same time अगर ऐसी चीज़ें होंगी, ऐसी हरकतें होंगी, बार बार होंगी, इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम चीज़ें सामने आएंगी, तो फिर मुझे नहीं लगता भाई कोई बंदा डिजर्व करता है फिर चीज़ें। ये मेरा इसके ऊपर सोचना है। बाकी विंस ने जो काम किया WWE के अंदर वो अच्छा है, लेकिन अगर दूसरे लेवल पर जाके देखें तो वो ऐसा बंदा है जो मैं नहीं चाहता कि उसका कंपनी में नाम लिया जाए। जब क्रिस बेनवा के साथ वो चीज़ हो सकती है तो I think वो चीज़ फिर Vince McMahon के साथ भी होनी चाहिए। आप बताना इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है। तो चलो इन सारी चीज़ों को पीछे चल के अब बात करते हैं आज के smackdown के बारे में। और ये smackdown की जो स्टार्टिंग है वो होती है अमेरिका के रैपर, मैं सुनता नहीं ना, एलाडियो है, इलाडियो ऐसा करके कुछ इनका नेम है, तो ये गाना वाना गाते हैं। तो इन्होंने जो है स्टार्टिंग करी smackdown की। उसके बाद Randy Orton को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया और Randy Orton आके बात करते हैं कि मैं ब्लड लाइन के बारे में बात करने वाला हूं और जो ब्लड लाइन की जो सक्सेस है उसके पीछे वो क्रेडिट देते हैं roman Reigns के जो 1300 दिन है वो हो चुके हैं। लेकिन वो बोलते हैं कि रॉयल रंबल होने के बाद एक ही वो नंबर है जो कि सबको याद रहेगा और वो है 15, क्योंकि मैं roman Reigns को हराऊंगा और बनूंगा 15 टाइम WWE के अंदर वर्ल्ड चैंपियन और ये सारी चीजें होंगी मेरे RKO की वजह से। इतना होने के बाद AJ Styles का थीम सॉन्ग प्ले होता है, AJ Styles निकल के आते हैं और बोलते हैं भाई जरा ये भी ध्यान रख ले कि उस मैच में और भी मेंबर्स हैं और जब तक तू इस बिजनेस में है तो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं भूल सकता। और वो यही बोलते हैं कि तूने जो मेरे को RKO मारा था ना उसका भी बदला आने वाला है। और बोलते हैं कि जब मैं roman Reigns को हराऊंगा तो उसके बाद I will be stepping over, वो Randy Orton का नाम लेते हैं, roman Reigns का नाम लेते हैं और जैसे ही वो LA बोलते हैं ना, वो बिल्कुल LA Knight के थीम सॉन्ग पर क्या मस्त भाई जो प्रोडक्शन हाउस है जिसने भी ट्रक से वो सिंग किया, बहुत परफेक्ट था वो। LA Knight का थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है, LA Knight आते निकल के और वो बोलते हैं यार LA Knight तू तो भाई बिल्कुल ही बिल्कुल अपने बारे में जब से तू आया है तू रोए ही जा रहा है, मैंने ये नहीं किया मैंने वो नहीं किया, मुझे देखो मेरे ऊपर कितना सबसे बड़ा बोझ है कि कल मैं रॉयल रंबल में भी लड़ूंगा और आज मैं सोलो सिकोवा से भी लड़ने वाला हूं, लेकिन मुझे उस बात का कोई भी डर नहीं है। एंड साथ में वो ये बोलते हैं कि मैं सोलो सिकोवा को इतना बुरा मारूंगा ना, और जो उन्होंने बिल्कुल रिकिशी का डांस स्टेप करके दिखाया वो नाचने लगेगा अपने पिताजी की तरह। जिस तरीके से वो बोलते हैं वो लाइन बहुत ही ज्यादा फनी थी। और उसके बाद LA Knight भी क्लेम करते हैं कि मैं तो भाई तुम सबके ऊपर से निकल के चले जाऊंगा और फिर मुझे कोई रोक नहीं सकता। LA Knight तो वहां से चले गए, लेकिन Randy Orton के ऊपर छुटकू सा अटैक कर दिया, वो पहले किक मार के उनको LA Knight निकल लिया और Randy Orton वहीं पे थे और Randy Orton गिरे हुए थे और AJ Styles वहीं पर थे। इस तरीके से शो जो है शुरू होता है। इसके बाद चैनल पर रॉयल रंबल की प्रिडिक्शन वीडियो भी आ रही है एंड इंस्टाग्राम पे शायद कल रॉयल रंबल का लाइव होने वाला है, ट्विटर पर लाइव ट्वीटिंग होने वाली है, तो तीनों जगहों के लिए आपको पहले से रिमाइंडर दे रहा हूँ। और कंटेंट बहुत आ रहा है, रॉयल रंबल कल भी है तो चिपके रहना बिल्कुल। इसके बाद कार्लिटो और सांतोस एस्कोबार का मैच था, पता नहीं इस तरीके से बोलने में इतना मजा क्यों आता है। हुम्बर्टो करियो, एंजल गार्जा, एल डब्ल्यू ये सब ब्रॉल करने लग जाते हैं। जेलिना वेगा को इलेक्ट्रा लोपेज ने आके जो है भाई ऐसे गिराया ना, ऐसे इतनी जोर से रगड़ के कि जेलिना वेगा बहुत बुरी तरीके से गिरी। एंड इवेंचुअली इस मैच में जो सैंटोस एस्कोबार हैं वो जीत जाते हैं कार्लिटो को पिन करके। नेक्स्ट बैक स्टेज से AJ Styles और Jimmy Uso का सेगमेंट होता है और सेगमेंट के अंदर हम क्या देखते हैं, Jimmy Uso कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं AJ Styles को कि भाई चल पड़ जाते हैं इस बंदे के पीछे, LA Knight के पीछे, अगर हमने इसको देख लिया ना तो फिर रॉयल रंबल में मामला हमारे लिए ही आसान हो जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि Jimmy Uso स्टैंड ले रहे हैं roman Reigns के लिए और AJ Styles ऑब्वियसली खुद के लिए। ओसी भी वहां पर आते हैं और ओसी आए तो वही जो डिसइंटरेस्ट है AJ Styles का वो ओसी के लिए दिख रहा था। बैक स्टेज से हमको Nick Aldis और Ava Raine के बहुत सारे सेगमेंट्स दिखते हैं पूरे smackdown में, क्योंकि Ava Raine जो है एनएक्सटी में जनरल मैनेजर बन चुकी है, तो पहले तो इनको बधाइयां दी जाती हैं आके कि भाई तुम तो यंगेस्ट जनरल मैनेजर बन गए। और रॉयल रंबल में ना वो रोल रोलर को घुमा के अपना जो एंट्री स्पॉट है वो सुपरस्टार्स निकाल रहे थे और उसको नोट किया जा रहा था। आर ट्रुथ भी आते बड़े फनी तरीके से, वो एडम पी वो बोलते हैं कि एडम पियर्स के यार बाल बहुत जल्दी बड़े हो गए, क्योंकि वो Ava Raine को एडम पियर्स समझ रहे होते हैं। Jimmy Uso भी आते हैं, उनका भी जो स्पॉट है वो रॉयल रंबल के लिए फिक्स हो चुका है। बॉबी लैशली भी थे, बियांका ब्लेयर, बेली, ये सारे जो है अलग अलग सेगमेंट्स के अंदर आते हैं। तो ये भी एक डब्ल्यू डब्ल्यू ने रॉयल रंबल कॉन्स्टेंटली दिमाग में रखने के लिए चीज करी थी। इसके बाद शो पर आया एक title change, Kabuki Warriors versus Kayden Carter Katana Chance का मैच था। बहुत अच्छा मैच था भाई ये। इस मैच को देख के लगता है कि हाँ विमेंस रेसलिंग में specially women's tag team division में चीजें बेटर हो सकती हैं। और इस बार तो जो केडन कार्टर कटाना चांस का फिनिशर है वो भी काम नहीं आया, क्योंकि उसको ब्रेक कर दिया जाता है। एंड में जो है केडन कार्टर कटाना चांस को वहां पे जाके उन्होंने धो दिया एंड जो एल्बो है आता है कायरी सेन का, और इस तरीके से टाइटल चेंज हो गया शो पे। मेरे को समझ नहीं आ रहा कि क्या ये सही डिसीजन है, क्योंकि मैं तो एंजॉय कर रहा था भाई केडन कार्टर कटाना चांस के रेन को, बट ठीक है अब डैमेज कंट्रोल के पास जो है चैंपियनशिप आ गई, अब बेली को भी अपने आप को प्रूव करना है रॉयल रंबल में। Let's see क्या स्टोरी चलती है उसकी भी। इसके बाद जो है ब्लड लाइन बैठी होती है बैक स्टेज, और यहाँ पे पॉल हेमन सोलो सिकोवा से बात कर रहे हैं कि roman Reigns चीजों को फिक्स करने की बात कर रहा है और वो एक तरीके से भीख मांगते हैं भाई कर दे फिक्स चीजों को, तो सोलो सिकोवा बोलते हैं ओके। उसके बाद वो Jimmy Uso को हाइप करते हैं कि तेरा जो कजन है roman Reigns वो बिग डॉग से ट्राइबल चीफ बना, अब तेरे पास भी मौका है, वो एक टांग का जो चैंपियन है सेथ रॉलिंस उसको तू चैलेंज करेगा जब तू रॉयल रंबल जीतेगा, और जो तू गोल्ड है वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप है उसको लेके आएगा तू उसके बाद ब्लड लाइन के अंदर। तो ये भी जो है एक अलग ही स्टोरी और सीन बना रहे हैं। तो जे उसो की सॉरी जिमी उसो की एंट्री ये भी बढ़िया लग रही है देख के रॉयल रंबल मैच में। नेक्स्ट आते हैं बॉबी लैशली एंड स्ट्रीट प्रॉफिट्स और the Final Testament face to face. और फेस टू फेस से कैसे थे, बॉबी लैशली सीधा ही कॉल आउट कर देते हैं फाइनल टेस्टामेंट को। फाइनल टेस्टामेंट निकल के तो आते हैं Karrion Kross, Paul Ellering, Scarlett Bordeaux और ऑथर्स ऑफ पेन, लेकिन स्कारलेट बूड्रो सिर्फ रिंग में आती हैं। और इसके बाद obviously Bobby Lashley and Street Profits बोलते हैं भाई क्या हो तुम, फेस टू फेस की बात हो रही है, तो तुमने ये जो है लड़की को आगे भेज दिया, महिला को तुमने आगे भेज दिया। तो इस पर स्कार, स्कारलेट के बारे में कैरियन क्रॉस कहते हैं कि यार फेस टू फेस हो तो रहा है, इस दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला के सामने तू खड़ा है। एंड then Bobby Lashley तो गुस्से में थे, वो जाके जो है सीधा ही चढ़ने लग जाते हैं उनके ऊपर। एंड स्कारलेट बूड्रो बॉबी लैशली के ऊपर पीछे से आके चढ़ गई, आंखों में उन्होंने उनके जो है बहुत कुछ कर दिया और उसके बाद पिटाई हो गई यहाँ पे बॉबी लैशली की, स्ट्रीट प्रॉफिट्स की। यार फाइनल टेस्टामेंट को मैं जैसा एक्सपेक्ट कर रहा था वैसा नहीं दिखाया टू बी ऑनेस्ट। मुझे लग रहा था ये तो बिल्कुल ऐसा पागलों की तरह आएंगे, नहीं डरेंगे, लेकिन ये हील टैक्टिक के ऊपर ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं। अभी देखते हैं तो एक smackdown है कैसे ये चीज़ें आगे अनफोल्ड करती हैं। क्रॉस हैमर जो मारा ना कैरन क्रॉस ने, बहुत बहुत ही बुरा लग रहा था भाई, वैसा लगा ही नहीं कि इससे लग भी सकती है, नहीं तो वो थोड़ा सा बढ़िया नहीं दिखा। बट जो भी है फाइनल टेस्टामेंट और बॉबी लैशली स्ट्रीट प्रॉफिट्स के बीच में जो गर्मी है उसको और ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है। इसके बाद शो पर ऑस्टिन थ्योरी कार्मेलो हेस का मैच था। ये वही मैच है जिसकी वजह से दोनों को प्रॉब्लम भी हुई थी। ग्रेसन वॉलर रिंग साइड में होते हैं और बहुत परेशान उन्होंने किया। इवेंचुअली ऑस्टिन थ्योरी वाला मैच तो जीत जाते हैं रो, रोल करके, लेकिन अटैक होता है फिर उनके ऊपर ग्रेसन वॉलर की तरफ से। एंड then trick Williams आते हैं यहाँ पे और भाई वूप that trick, इसकी कितनी खतरनाक चैंट लग रही थी। अगर आप एनएक्सटी से रिलेट नहीं कर रहे हैं ना तो आपको लगेगा ये इतनी तगड़ी चैंट कैसे मिल रही है इस बंदे को, लेकिन बहुत तगड़ी चैंट थी। ऐसा भी था कि भाई Randy Orton के लेवल की चैंट मिल रही थी, हो सकता है उससे ज़्यादा भी, क्योंकि वो सिंक में जिस तरीके से गा रहे थे, यूनिक चैंट जब होती है ना तो वो उसका अलग ही मतलब होता है और वो चीज़ यहाँ से दिख भी रही थी। इसके बाद गाइस आता है शो का main event, LA Knight versus Solo Sikoa के बीच में मैच। शुरू में सोलो सिकोवा ने जो है कंट्रोल किया मैच को, लेकिन उसके बाद LA Knight क्या करते हैं, जो समोन स्पाइक वाला हाथ है ना सोलो सिकोवा का, उसी के ऊपर अटैक करते हैं, बहुत बुरी तरीके से मार रहते हैं। जो टेबल के ऊपर वो सिर पटकते हैं सोलो सिकोवा का, उस पर क्राउड के जो चैंट्स हैं वो भी बहुत अच्छे हो रहे थे, लेकिन AJ Styles बीच में टपक आते हैं, बैरिकेड से उन्होंने फिनोमिनल फोरआर्म लगाया। Jimmy Uso आते हैं और वो टीम बनाना चाह रहे हैं AJ Styles के साथ कि ले स्टील चेयर ले, अब मार तू LA Knight को जाके, इसको फिनिश करते हैं। सोलो सिकोवा उल्टा ऑर्डर दे रहे हैं भाई, जो बंदा आज तक ऑर्डर सुनता है वो ऑर्डर दे रहा है AJ Styles को कि इसे मार वरना मैं तेरे लिए प्रॉब्लम खड़ी कर दूंगा। उन्होंने क्या किया, AJ Styles ने दोनों को जो है पेले के मारा अलग, एंड then steel chair से बजा बजा के मारा। Randy Orton का थीम सॉन्ग प्ले होता है, Randy Orton आए, AJ Styles मारने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन AJ Styles के ऊपर भी उन्होंने जो है स्पाइक डीडीटी लगाई, उसके बाद उन्होंने सबसे पहले Jimmy Uso के ऊपर लगाई, उसके बाद उन्होंने AJ Styles के ऊपर लगाई। सोलो सिकोआ भी आ जाते हैं Randy Orton के ऊपर अटैक करने, लेकिन Randy Orton ने उल्टा उनको ही बजा दिया अनाउंसर टेबल के ऊपर, जो उन्होंने ड्रॉप करके उनको मारा है। और उसके बाद AJ Styles के ऊपर उन्होंने RKO भी लगा दिया। बहुत सही माहौल उन्होंने बना दिया था। Randy Orton के रैंडी रैंडी के बहुत तगड़े चैंट लग रहे थे, ऐसा लग रहा था कि जो शो है वो ऑफ एयर जा रहा है। LA Knight ने आके अपना बीएफटी फिनिशर लगा दिया और एक मूवमेंट दिया रॉयल रंबल से पहले। इसके बाद चैनल पे रॉयल रंबल की प्रेडिक्शन वीडियो आ रही है, तो उसके लिए भी स्टे ट्यून्ड। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना बताया ना जिंदगी आप समझ ले लेगी।